क्या आप सिंगल हो? क्या आपकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है? क्या आप अकेला फील करते हो? तो ये वीडियो आपके लिए ही है। और चैन से सोना है तो वीडियो पूरा देखना। मान लीजिए आपको एक सुंदर सुशील कन्या रात के दो बजे मैसेज करके वीडियो कॉल के लिए बोलकर आपकी रूखी सूखी जिंदगी को हसीन बनाने का वादा करे तो वेल, इस शख्स के साथ कुछ ऐसा ही हुआ। इनकी उम्र है 59 साल और इनके पास अचानक एक दिन एक लड़की का मैसेज आता है जो इनसे नजदीकियां बढ़ाना चाहती है, लेकिन नहीं, वो इनकी दौलत या पैसे के पीछे नहीं थी जो कि टिपिकल केस में होता है। ये वाला स्कैम उससे काफी बड़ा था। असल में ये शख्स हमारे डीआरडीओ के काफी बड़े साइंटिस्ट हैं और वो लड़की, या आई शुड से लड़की होने की एक्टिंग कर रहा पाकिस्तान का कोई बेवकूफ एजेंट, इसी चीज का फायदा उठाकर इनसे काफी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन पाने में कामयाब हो जाता है। और ये स्कैम ना काफी बड़े स्केल पर चल रहा है India में, ना सिर्फ बड़े बड़े लोगों के साथ बल्कि आम इंसानों के साथ भी। और आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आप एक स्मार्ट इंडियन बनना चाहते हो। इन वीडियोस को बनाने में काफी ज्यादा मेहनत लगती है और एफर्ट्स लगते हैं, तो प्लीज अगर आपको ये पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। ये है लुधियाना की जसनीत कौर, ये उन्हीं में से एक हैं जिन्हें आपने अपने इंस्टाग्राम पर हर बड़े मीम पेज के कमेंट सेक्शन में स्पैम करते देखा होगा। ये अपने इंस्टाग्राम पर अपनी ही एक्सप्लिसिट फोटोज अपलोड करती थी और फिर अपने टारगेट को, जो कि यूजुअली रिच क्लासेस से बिलोंग करते हैं, उनको हंट करती थी। टारगेट मिलने के बाद ये उन्हें वीडियो कॉल करने के लिए कन्विंस करती थी और फिर इसी वीडियो कॉल की रिकॉर्डिंग करके वो उन्हें ब्लैकमेल करती थी। ये तो बस कुछ केसेस हैं, ऐसी और भी बहुत सारे केसेस हैं जिनमें इंसान के अकेलेपन और उनकी सेक्सुअल नीड्स का फायदा उठाकर उन्हें ब्लैकमेल करके उनसे पैसे ऐंठे जाते हैं। According to a study by the National Centre for Missing and Exploited Children, sextortion young adults के लिए एक काफी बड़ी प्रॉब्लम है। 2019 से 2021 के बीच sextortion केसेस के नंबर्स डबल से भी ज्यादा बढ़ गए हैं। यहीं अगर सिर्फ India की बात करें तो टाइम्स ऑफ India की एक रिपोर्ट के अनुसार in 2022 India witnesses more than 500 cases of sextortion daily और इनमें से बस 0.5% केसेस में ही एक एफआईआर दर्ज कराई गई। इन फिगर से आपको ये अंदाजा तो लग ही गया होगा कि sextortion कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, कितनी बड़ी प्रॉब्लम ये बनती जा रही है। ये तो बस रिपोर्टेड कंप्लेंट्स थी, सोचकर देखिए अनरिपोर्टेड केसेस भी अगर ऐड कर दिए जाए तो ये नंबर कितना ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। और ये सब बस India और अमेरिका में ही नहीं बल्कि बाकी देशों में भी है। ये इशू अपने आप में तो काफी सीरियस है ही, लेकिन इससे भी ज्यादा सीरियस है sextortion के आफ्टर इफेक्ट्स। आइए एक बार उन चीजों पर भी नजर डालते हैं जिनसे एक इंसान को गुजरना पड़ता है और पैसों के लॉस के अलावा भी ये किसी भी इंसान की लाइफ को कैसे हिला कर रख देता है। सबसे पहले इससे इंसान की मेंटल हेल्थ पर काफी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड के द्वारा 2018 में की गई एक स्टडी में पाया गया था कि sextortion की वजह से मेंटल हेल्थ पर काफी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है, जिसकी वजह से एंग्जाइटी, डिप्रेशन, पीटीएसडी जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। This study also found that victims of sextortion are more likely to engage in self harm and suicide attempts. एक स्कैम में तो विक्टिम को पब्लिकली भी ह्यूमिलेट किया जाता है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अगला इंपैक्ट होता है फिजिकल हेल्थ पर। हाँ, सही सुना, रिसर्च ने यह भी दिखाया है कि sextortion विटनेसेस को सिग्निफिकेंट हेल्थ प्रॉब्लम्स का रिस्क ज्यादा रहता है। They are more likely to experience headaches, stomach aches and other physical symptoms. And lastly, extortion victims are more likely to experience relationship problems, जैसे कि ट्रस्ट इश्यूज, एंग्जाइटी एटसेट्रा, क्योंकि वो ऑलरेडी एक फेक रोमांटिक रिलेशनशिप से गुजर चुके होते हैं और इसका उनके माइंड पर काफी हैवी इंपैक्ट पड़ता है। अगर आप और अच्छे से इसके बारे में जानना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में एक आर्टिकल का लिंक दिया है जिसे आप बाद में जाकर आराम से पढ़ सकते हैं। पहले वीडियो पूरा देख लो, दो तीन स्कैम्स के बारे में और बताऊंगा। और नॉर्मली तो कोई भी स्कैम का शिकार बन सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स इनका टारगेट ग्रुप 25 साल से कम उम्र के लोग होते हैं और उनमें से भी खासकर वो लोग जो फाइनेंशियली स्ट्रांग हो। और अगर आप इस कैटेगरी में नहीं भी आते हैं तब भी कुछ चीज़ों का आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि इन एक्सटॉर्शनिस्ट के टैक्टिक्स और मेथड्स के बारे में जानना जिनसे ये अपने विक्टिम को मैनिपुलेट करते हैं, और कभी भी किसी से भी ऐसी ही ऑनलाइन कनेक्ट ना कर दें जब तक आप उनको पर्सनली ना जानते हो या उनकी प्रोफाइल वेरीफाइड ना हो। हालांकि ट्विटर पर तो अब ये ब्लू टिक्स कोई भी खरीद सकता है, लेकिन बाकी प्लेटफॉर्म्स पर थोड़ा ध्यान रखें। अगर कोई स्ट्रेंजर आपसे सामने से बात करने की कोशिश करता है या आपके पास कोई मैसेज आता है जो आपकी पर्सनल डिटेल्स जानने में ज्यादा इंटरेस्टेड होता है, तो उनसे खास तौर पर सावधान रहें। अपने एक्सप्लिसिट फोटोज और वीडियोज तो बिल्कुल भी शेयर ना करें, इवन इफ आप सामने वाले को कुछ दिनों या महीनों से जानते हैं। एंड जस्ट बाय मिस्टेक अगर आपकी कुछ ऐसी प्राइवेट पिक्चर्स लीक हो गई हैं, उन्हें आप कैसे इंटरनेट से हटा सकते हैं उसके बारे में मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो बनाया था, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, उसको जरूर देखना। सस्पिशियस वेबसाइट्स या लिंक्स पर बिल्कुल भी क्लिक ना करें और सबसे इंपॉर्टेंट है अपनी पर्सनल डिटेल्स किसी के साथ भी शेयर ना करें। अगर आप सोच रहे हैं कि अरे ये सब तो मुझे पता ही है और मैं ऐसी वैसी चीज़ों में नहीं फंसने वाला, तो मुझे यकीन है कि आप इस चीज़ में नहीं फंसेंगे। लेकिन इमेजिन करके देखिए, आप जिन लोगों को जानते हो उनमें से कितने लोग इससे ससेप्टेबल हैं। क्या सब लोग ये बात जानते हैं? शायद नहीं, क्योंकि अगर ऐसा होता तो आज मैं ये वीडियो ना बना रहा होता। तो प्लीज़ इस वीडियो को उन सब लोगों के पास शेयर कीजिएगा जिन्हें आपके हिसाब से इस बारे में अवेयर होना चाहिए। अब आते हैं इस वीडियो के पार्ट टू पर। आपने गोल्ड डिगर तो सुना ही होगा, इसके बहुत सारे प्रैंक्स भी देखे होंगे, लेकिन क्या आपने food digger के बारे में सुना है? अरे मैं अपने आप से कुछ नहीं बना रहा भाई, ये एक लेजिट नया स्कैम है जिसके बारे में आपको डिटेल में जानना चाहिए। इस स्कैम में बेसिकली आप किसी के साथ टिंडर या बम्बल जैसी ऐप के ऊपर कनेक्ट करते हैं एंड वहां पे एक दो दिन बातें होती हैं एंड देन डिसाइड किया जाता है कि let's go on a date. इसमें विक्टिम को किसी रैंडम से रेस्टोरेंट में डेट पर बुलाया जाता है और वहां होते हैं दो मेन्यू, एक आपको ऑर्डर करते वक्त दिखाया जाएगा आपसे ज्यादा से ज्यादा ऑर्डर करवाने के लिए, और दूसरा पेमेंट करते वक्त, जिसमें प्राइसेस काफी ज्यादा इन्फ्लेटेड होते हैं। अब अगर आप पे नहीं करते हैं तो आपको पब्लिक और अपनी डेट के सामने ह्यूमिलिएट किया जाता है और इसमें रेस्टोरेंट के ओनर्स भी शामिल होते हैं। In fact most of the time वो ही उस लड़की को हायर करते हैं इस स्कैम के लिए एंड बढ़ती बेरोजगारी की वजह से लड़कियां भी इस स्कैम को करने के लिए तैयार हो जाती हैं। एंड मूविंग ऑन, लोगों की मेंटल स्टेट भी इस चीज से काफी बड़ा रोल प्ले करती है। डिप्रेशन, लोनलीनेस, डिससेटिस्फैक्शन जैसे फैक्टर्स इस प्रॉब्लम का एक रूट कॉज है। मोस्ट पीपल जो इन स्कैम्स का शिकार होते हैं वो अवेयर हो जाते हैं कि उनके साथ क्या चल रहा है, लेकिन फिर भी वो इस चीज को कंटिन्यू करते हैं क्योंकि उनके पास और कोई रास्ता नहीं होता। अगर आप लोनली फील करते हैं तो हमारी एडवाइस है कि ऑनलाइन किसी के साथ भी रिलेशनशिप बिल्ड करने के बजाय आप ऑफलाइन अपने रिलेशनशिप्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए। एंड बाय एनी चांस अगर आपको कोई ऑनलाइन ब्लैकमेल करता है या हरास करता है तो अथॉरिटीज की हेल्प जरूर लें। अगर आप लोनली फील करते हैं तो आप काफी ज्यादा ससेप्टेबल हैं इस स्कैम से। देखिए, आउट देयर बहुत सारे डेटिंग ऐप्स हैं जिनके लिए आपको किसी के साथ वीडियो कॉल तो दूर बात करने के लिए भी सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है।
लाइव स्ट्रीम के नाम पर रिकॉर्डेड वीडियोस प्ले की जाती हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम इन्हें ही कोई बॉट अकाउंट ऑपरेट कर रहा होता है। और अगर आप कोई लेजिट ऐप जैसे कि टिंडर या बम्बल यूज कर रहे हैं तब भी चांसेस आर आप किसी बॉट से बात कर रहे हैं। यकीन नहीं हो रहा? ये देख लीजिए, टिंडर ने ही इस साल के क्वार्टर में एक में से पांच मिलियन स्पैम अकाउंट्स को रिमूव किया है इस स्कैम से लोगों को बचाने के लिए। और अब जाते जाते इस एग्जाम्पल पर भी नजर डालिए। इवन कांग्रेस एमएलए नीरज दीक्षित और कर्नाटका के बीजेपी एमएलए भी ऐसे ही ब्लैकमेल किए जा चुके हैं। अननोन नंबर से वीडियो कॉल, वीडियो कॉल की रिकॉर्डिंग और फिर पैसे की डिमांड। दरअसल हम प्लान कर रहे हैं इसी से रिलेटेड टॉपिक सेक्स एजुकेशन पर भी एक वीडियो लाने का, तो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगले किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में।